हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग क्लास टेंथ मैथमेटिक्स से prashnavali 6.2 का question number 3 करने वाले हैं। ध्यान से देखिएगा, question number 3 करेंगे। ये देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं आपको बता दूं कि prashnavali 6.2 यानी पर्सनली इस एक्सरसाइज से एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर देखने को मिलता है। इसमें 10 क्वेश्चन है, 10 का 10 क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और, अ, prashnavali 6.2 में हमें सिर्फ दो कॉन्सेप्ट का यूज करना होता है। एक तो थेल्स प्रमेय, जिसको आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय भी कहते हैं, और उसका विलोम, यानी यही दो कॉन्सेप्ट पर जो है पूरा आपका एक्सरसाइज है। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, समझते हैं। तो ये देखिए question 3 जो है कह रहा आकृति 6.18, यहां पर देखिए, यहां देखिए आकृति 6.18, यानी इस आकृति की बात हो रही है, इस फिगर की बात हो रही है, ठीक है ना। जैसे देखिए इसमें ये फिगर है A M B C D N, ठीक है ना, इस फिगर की बात हो रही है। अब इस फिगर में देखिए क्या है दिया हुआ क्वेश्चन, देखिए इस आकृति में यदि एल एम समांतर सी बी, ये दो दो उदग्र आलेख खींचा हुआ है, यानी कि दो जो ये डंटा खींचा हुआ है, इसको हम लोग समांतर पढ़ते हैं, यानी कि पैरेलल, ठीक है ना। तो एल एम समांतर सी बी, देखिए इसमें ध्यान से, एल एम समांतर सी बी कह रहा है कि एल एम और सी बी ये दोनों समांतर है, ये दोनों भुजा क्या है, समांतर है। समांतर का अर्थ होता है कि ये दोनों भुजा के बीच की दूरी हमेशा समान रहेगा, ये कभी भी आपस में मिल नहीं सकते हैं, ठीक है ना। ये ये समांतर हुआ, समांतर का कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, ठीक है। चलिए अब देखिए ध्यान से, और एल एम समांतर सी बी, अब इधर देख दीजिए एल एन, इससे पहले देख रहे थे एल एम और सी बी, अब है एल एन और सी डी, ये दोनों भुजाएं भी आपस में क्या है, बराबर है, ठीक है ना। तो इतना आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ये भुजा और ये भुजा समांतर है तथा ये भुजा और ये भुजा समांतर है। कहता है अगर ये समांतर हो तो सिद्ध कीजिए कि A M by A B, ध्यान से देखिए A M by A B, देखिए ए बी बराबर है A N by A D, ठीक है ना। ये आपको सिद्ध करना है। तो ध्यान से देखिए, रेखा समांतर हो तो भुजा समानुपाती होता है, ये थेल्स कहा था। एक बार थेल्स का मैं कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, समझ लीजिए कि थेल्स ने क्या बोला था कि एक त्रिभुज के एक भुजा के समांतर, ध्यान से देखिएगा, किसी भी त्रिभुज के एक भुजा के समांतर अगर कोई रेखा खींची जाए तो अन्य दो भुजा जो होगा वह समानुपाती होगा, यानी एक ही अनुपात में होगा। मान लीजिए ए बी सी, देखिए एक त्रिभुज है ए बी सी, इसकी बात मैं कर रहा हूं देखिए, और इसमें भुजा बी सी के समांतर एक भुजा खींचा हुआ है, यानी एक रेखा खींचा हुआ है एल एम, है ना ये। अब ये दोनों समांतर है तो थेल्स के हिसाब से ए एम और बटे में हो जाएगा एम बी और ए एल और बटे में हो जाएगा एल सी। ये किसने कहा था? थेल्स। यानी जब रेखा समांतर है तो भुजाओं को समानुपाती होना पड़ेगा, इस चीज को ध्यान से समझिए। और विलोम कहता है कि अगर भुजाएं समानुपाती है तो रेखा को समांतर होना पड़ेगा। तो चलिए यहां तक तो हम लोग थेल्स समझ गए। तो इस क्वेश्चन में थेल्स की मदद से हम ये प्रूफ करने वाले हैं, ठीक है ना। तो चलिए ध्यान से हम लोग क्वेश्चन को करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर तीन है, ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन नंबर तीन। तो सबसे पहले लिखा जाता है कि दिया है, यानी जो क्वेश्चन में दिया हुआ है वो लिखना है। क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? तो क्वेश्चन में दिया हुआ है स्टूडेंट्स कि एल एम समांतर सी बी, एल एम समांतर है सी बी के तथा एल एन समांतर है सी डी के। ये आपके क्वेश्चन में दिया हुआ है, ध्यान से देखिए, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है। यहां पर देखिए एल एम समांतर सी बी और एल एन समांतर सी डी, ये दिया हुआ है। उसके बाद लिखना है कि सिद्ध क्या करना है। पहले लिखेंगे जो दिया हुआ है, उसके बाद लिखेंगे सिद्ध करना है। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। तो दिया है, सॉरी सिद्ध करना है, तो क्या सिद्ध करना है भाई? तो इसमें सिद्ध करना है A M by A B बराबर है A N by A D के। ये मुझे सिद्ध करना है, ध्यान से देखिए, ये मुझे सिद्ध करना है, ये दिया हुआ और ये सिद्ध करना है। अब देखिए, अब क्वेश्चन कैसे करेंगे, तो इसमें ना आपको स्पेशली मेरा वाला दिमाग लगाना है। क्या लगाना है? मेरा वाला। हम जैसे कह रहे हैं अगर वैसे अगर आप ध्यान देंगे तो एक भी क्वेश्चन मिस्टेक नहीं होगा और ये क्वेश्चन कितना इजी बनेगा वो आप भी देखिएगा। अब इसमें क्या करना है, ध्यान देना है। चलिए मैं इसकी बात कर लेता हूं ताकि आपको दिक्कत ना हो। देखिए यहाँ पे इसमें देखिए क्या, पहले इसकी बात करता हूं, एल एम समांतर सी बी, तो जो समांतर रेखा दिया हुआ है यानी जो भुजाएं समांतर है, इसकी मदद से मुझे पूरे फिगर में ट्रिंगल यानी त्रिभुज सिलेक्ट करना पड़ता है। यह बहुत बड़ा चीज है कि एल एम समांतर सी बी किस त्रिभुज में होगा, ठीक है ना, क्योंकि थेल्स प्रमेय एक त्रिभुज में काम करता है। तो अगर ध्यान दिया जाए तो एल एम और सी बी जो है यह त्रिभुज ए बी सी में आता है। देखिए ये, ये देखिए ये त्रिभुज के अंतर्गत आता है ए बी सी के। तो ध्यान क्या रखना है कि समांतर रेखा जो दिया हुआ है उससे त्रिभुज पहचानना है, यह सबसे बड़ी बात है। तो हमने जान गए कि एल एम समांतर सी बी किस त्रिभुज में है, तो ए बी सी में है। तो उसके बाद देखिए आप कैसे बनाएंगे, तो लिखेंगे, ध्यान से देखिएगा कि अब त्रिभुज ए बी सी में, ऐसे लिखिएगा मार्क्स भी अच्छे मिलेंगे। ए बी सी में क्या है, एल एम समांतर सी बी है, तो लिखेंगे एल एम समांतर सी बी, ठीक है ना। तो थेल्स के प्रमेय से क्या हो जाएगा, रेखा समांतर है तो भुजा क्या हो जाएगी, समानुपाती। और यूं कुछ इस तरीके से समानुपाती होता है, ध्यान दीजिएगा। रेखा समांतर है तो भुजा समानुपाती होगा ही होगा, ये थेल्स बोला। तो रेखा समांतर है तो देखिए भुजा समानुपाती कैसे करेंगे, इसको भी ध्यान देना। ए एम और बटे में लेंगे एम बी, ए एम बटा एम बी। तो देखिए यहां पर आराम से लिख देना है, ध्यान से देखिएगा, ऐसे लिखेंगे ए एम और बटे में एम बी, देखिए ले लिए। और ये बराबर होगा किसके, तो देखिए ध्यान से ए एम एम बी हुआ तो अब इधर लेंगे ए एल, देखिए ए एल और बटे में हो जाएगा एल सी। देखिए ध्यान से ए एल और एल सी, इधर देखिए ए एल एल सी, ऊपर में लिए थे ए एम और एम बी, तो इधर ए एल और एल सी। ये क्लियर हुआ कि नहीं? तो बस ये हमने लिख दिया। और आपको क्या करना है कि इसको मान लीजिए समीकरण एक, इसको समीकरण एक मानना है। और ये कैसे लिखे हैं तो आप बगल में लिख सकते हैं ब्रैकेट दे करके थेल्स प्रमेय से, थेल्स प्रमेय से। अगर ये लिख दीजिएगा ना तो लगेगा कि नहीं बच्चा पूरा चीज समझ के बना रहा है, क्योंकि रेखा समांतर था इसीलिए थेल्स प्रमेय से हम भुजा को क्या कर दिए, समानुपाती कर दिए, ठीक है ना। या यहां पर आप लिख सकते हैं आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय, एक ही चीज हुआ, थेल्स प्रमेय को ही उस नाम से भी जानते हैं। अब देखिए ध्यान से, पुनः अब तो एगो काम हो गया, आप पुनः लेंगे। अब ध्यान दीजिए फिर से, अब क्या दिया हुआ है यहां पर देखिए, ये देखिए ये एल एन समांतर सी डी। अब इस फिगर में देखिए एल एन और सी डी। अब बताइए यह किस त्रिभुज के अंतर्गत आता है, यही तो सबसे ज्यादा मैटर करता है। तो हम देख रहे हैं कि ए सी डी त्रिभुज ए सी डी, इसमें एल एन समांतर सी डी है, तो बस यहां पे लिख देना है, लिखेंगे पुनः पुनः त्रिभुज ए सी डी में, ए सी डी में क्या है हमारा एल एन समांतर है किसके, सी डी के। देखिए कितना आसान है, त्रिभुज ए सी डी में, यहां देखिए त्रिभुज ए सी डी में एल एन समांतर सी डी है। तो अब देखिए फिर से रेखा तो समांतर है, तो थेल्स के हिसाब से भुजा को क्या होना पड़ेगा, समानुपाती होना पड़ेगा। और कैसे होगा तो देखिए उसमें जैसे लिए थे ए एम और एम बी, तो इधर लेंगे ए एन और बटे में एन डी। देखिए बहुत आसान सा कॉन्सेप्ट है, ठीक है ना, क्योंकि रेखा समांतर है तो भुजा समानुपाती होगा, तो लिखेंगे ए एन और बटे में एन डी, तो लिखेंगे बटे में एन डी, और ये बराबर होगा, देखिए इस इधर इस तरीके से ए एल और बटे में हो जाएगा एल सी। कोई दिक्कत, सारा चीज समझ में आ रहा है कि नहीं? इसको मान लेंगे समीकरण दो, और ये कैसे लिखे तो इसको भी लिख देंगे थेल्स प्रमेय से, यानी कि बाय थेल्स थ्योरम, ठीक है ना। इसको ऐसे कर दीजिए, इसमें थोड़ा सा अच्छा लगता है, ठीक है ना। अब देखिए यहां तक अब हम समझ गए समीकरण एक दो, अब कोई काम नहीं है। अब समीकरण एक और दो की मदद से ध्यान दीजिए, समीकरण एक जो ये है और समीकरण दो ये है, समीकरण एक और दो की मदद से हम आराम से देखिए ये सिद्ध कर देंगे, ए एम बाई ए बी बराबर A N by A D. कैसे करेंगे तो ध्यान से देखिए। अब आपको ध्यान देने की जरूरत है स्टूडेंट कि समीकरण एक और दो को ध्यान से देखिएगा तो इस समीकरण का एक पार्ट जो है आर एच एस, जिसको बोलते हैं राइट हैंड साइड, वो बराबर है। देखिए A L by L C, A L by L C, तो समीकरण का जब एक पार्ट इक्वल हो तो दूसरा पार्ट इक्वल हो जाता है, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि A L by L C बराबर इसके है, तो यहां पर हम ये लिख सकते हैं। लेकिन आपको याद रखना कि किसी भी समीकरण के अगर एक पार्ट बराबर हो यानी आर एच एस बराबर है तो इसका एल एच एस क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब आपको लिखना क्या है, लिखेंगे समीकरण एक व समीकरण दो से, समीकरण एक और दो से। तो समीकरण एक और दो का ये देखिए L by L C यानी ये दोनों बराबर है, आर एच एस, तो एल एच एस को बराबर कर देंगे। तो कैसे करेंगे, तो यहां पर हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा, ये हो जाएगा ए एम बटा में एम बी बटा में एम बी बराबर हो जाएगा ए एन और बटा में एन डी, सॉरी बटा में एन डी, ये है एन डी, क्लियर है ना। देखिए A N by N D, तो A N by N D लिख दिए, कोई डाउट। अब देखिए यहां तक तो हम आ गए, समीकरण एक और दो को बराबर कर दिए। अब देखिए कि बस इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, अर्थात एक चीज ध्यान दीजिए, इसको ना पलट देना है स्टूडेंट। क्यों पलट देना है तो देखिए ध्यान से, मुझे यहां पर सिद्ध करना है, देखिए यहां पे हमको लाना है सिद्ध करना में A B, A M by A B, लेकिन मेरे पास यहां पर A M by A B नहीं एम बी है, तो उसको प्रूफ करने के लिए इसको पलट देंगे, यानी एम बी को कर देंगे ऊपर और बटे में कर देंगे ए एम को, ध्यान से देखिए बटे में ए एम, तो जब ये पलट जाएगा तो स्वाभाविक है ये भी पलट जाएगा। जब एम बी बाई एम किए तो ये भी हो जाएगा एन डी और बटे में हो जाएगा ए एन। क्लियर हुआ कि नहीं? बस क्या करना है, समीकरण एक दूसरे जब ये कर लेंगे तो आपको ध्यान क्या रखना है कि इसको पलट देना है, पलट दिए। अब आप ध्यान से देखिए, आपको पता है अभी तक हमारा क्वेश्चन सिद्ध नहीं हुआ कि समीकरण में यानी कि इक्वेशन के दोनों पार्ट में सेम संख्या आप जोड़ सकते हैं, घटा सकते हैं। तो इसको प्रूफ करने के लिए हम क्या करेंगे कि दोनों तरफ एक प्लस कर देंगे, यानी इधर भी एक जोड़ देंगे और इधर भी। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं एम बी और बटे में ए एम प्लस वन, और इधर भी लिखेंगे एन डी और बटे में ए एन और प्लस वन। देखिए यानी इधर और इधर दोनों को, दोनों में वन प्लस कर दिए। अब दोनों में वन प्लस कर दिए, इसके बाद मुझे क्या करना है, इसको सोल्व करना है। तो इसको सोल्व करेंगे कैसे, चलिए इधर कर लेते हैं, थोड़ा सा इधर स्पेस का थोड़ा प्रॉब्लम है, ये देखिए ध्यान से, ये देखिए इसी में कर लेते अब आसान है। तो इसको करेंगे तो कैसे होगा, ध्यान से देखिए, ए एम का एलसीएम तो ए एम ही होगा, तो ए एम तो ऊपर में आ जाएगा एम बी, चुप रहिए ना, एम बी और प्लस में लिख देंगे ए एम, ठीक है ना, क्योंकि एलसीएम करेंगे तो इसको देखिए यहाँ ध्यान से, इससे इसको डायरेक्ट इनटू हो जाएगा, तो ए को वन से एम से गुना करेंगे तो ए एम हो जाएगा यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे बराबर लिखेंगे, इस तरफ भी कीजिए, इस तरफ भी एलसीएम लेंगे तो ए एन का एलसीएम ए एन होगा, तो यहाँ पर तो हो जाएगा एन डी, आपको पता है क्योंकि एन से एन कैंसिल होगा वन, और वन को एन डी से इंटू करेंगे तो एन डी होगा, और इसको डायरेक्ट वन से इंटू हो जाएगा, तो एन को वन से इंटू करेंगे स्टूडेंट्स तो क्या हो जाएगा, ए एन हो जाएगा। कोई डाउट? अब देखिए आपका क्वेश्चन प्रूफ हो चुका है, घबराने की कोई जरूरत नहीं है। अब देखिए बराबर क्या होगा से, अब इसमें ध्यान से देखिए यहाँ पर A M B plus A M, देखिए एम बी plus A M, M B plus A M है, है ना। तो देखिए एम बी, ये देखिए एम बी और ए एम, अगर ए एम को और एम बी को जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा, आप ही बताइए, ए बी हो जाएगा, होगा कि नहीं। ए एम और एम बी को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, ए बी। तो यहाँ पर हम लिख देंगे ए बी और बटा में यही रहेगा ए एम बराबर में। अब इधर देखिए N D plus A N, देखिए एन डी और ए एन यानी A N plus N D, ये इसको एन डी को और ए डी को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, ए डी हो जाएगा, होगा कि नहीं, ए डी। तो यहाँ पर सिंपली क्या लिख देंगे, ए डी और बटा में क्या हो जाएगा, ए एन। बस। अब अतः आप इसको क्या कर सकते हो, उलट देंगे। जैसे हमने यहाँ पर इसको बनाने के लिए चेंज किए थे, A M by M B को हमने एम बी बाई एम किए थे, अब इसको पलट दीजिए तो ऊपर कर देंगे ए एम, तो बटे में क्या आ जाएगा ए बी और बराबर जब ये पलटेगा तो इधर भी पलट जाएगा, ऊपर हो गया सॉरी ए, ए है, ध्यान से देखिएगा ए एन और बटे में ए डी। अब देखिए शायद मुझे यही प्रूव्ड करना था, यही मुझे प्रूफ करना था, A M by A B बराबर A N by A D. देखिए A M by A B बराबर ए एन बाई, यहाँ देखिए A M by A B बराबर A N by A D, और यही हमने नीचे प्रूफ कर दिया है। तो आई होप कि आपको पूरा क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर आपको कहीं भी प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट करके बताएं, और कोई भी क्वेश्चन में डाउट हो तो क्वेश्चन कमेंट करें, मैं क्वेश्चन पर बहुत जल्दी वीडियो दूंगा। Thank you so much.